Question No. 2 Question No. 2 2003 में आया हुआ है ध्यान से देखते हैं क्या दिया हुआ है The position of the particle varies with एक position दी है X is equal to 80 square minus bt cube एक ये position दी है और question में बोला है कि The acceleration will be 0 किस समय पर हमसे ये बोला है कि किस समय पर acceleration 0 हो जाएगा तो कैसे निकालेंगे तो सबसे पहले हम acceleration तक जाएं तो थिक तो क्या करेंगे dx upon dt कितना हो जाएगा 280 3 bt square बोल हो गया ये होती है velocity ये होती क्या velocity अब velocity को एक बार differentiate अगर करो तो कितना आएगा 2a और 326 bt हो जाएगा बोलो सही है इसको बोलते है acceleration और question में बोला है कि acceleration क्या है acceleration को 0 कर दो ठीक अब इसको minus 2a ये minus 6 bt हो जाएगा minus से minus करटा 2 से ये खड़ गया तो कितना हुआ a upon 3 b तो इसका मतलब इस समय पर acceleration क्या है 0 और question में से यही तो पूछा था position के equation दी और कहा कि acceleration कब 0 है ये बता दो acceleration कब 0 है a upon 3 b तो कौन सा अंसर से ये पहला अंसर बच्चो क्या है सही है ठीक नोट कर लीजेगा